नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शाम शनिश्चराय। प्रिय मित्रों, साथियों, कौन कहता है कि कामयाबी किस्मत तय करती है? मेरे गुरु महाराज जी कहते थे कि इरादों में दम हो तो मंजिल भी झुका करती है। दृढ़ निश्चय, सकारात्मक सोच जीवन में सफलता जरूर देती है। साथियों, ओम नमो नारायण। मित्रों, साथियों, विषय बड़ा सुंदर है आज का, और विषय है तेरह साल के बाद, तेरह साल के बाद बृहस्पति देव वृषभ राशि में संचरण करेंगे। 1 मई 2024 दोपहर बारह बजकर सत्तावन मिनट पर बृहस्पति देव वृषभ राशि कृतिका नक्षत्र के दूसरे चरण में प्रवेश करेंगे। तेरह साल बाद एक राशि में बृहस्पति देव बारह या तेरह महीना रहते हैं और वृषभ राशि में तेरह साल के बाद वापस आए हैं। 9 अक्टूबर 2024 बृहस्पति देव वृषभ राशि में वक्री होंगे और 4 फरवरी 2025 को वृषभ राशि में मार्गी होंगे। वृषभ राशि में बृहस्पति देव 24 मई 2025 तक संचरण करेंगे। 12 राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा इसको लेकर आया। पहले थोड़ा सा हम बृहस्पति को जान लेते हैं। थोड़ा सा मैं बृहस्पति के बारे में जानकारी दूंगा। यदि आपको यह नहीं सुनना है तो 5-7 मिनट फॉरवर्ड करके राशिफल पे आ जाना, लेकिन ये आपके लिए काम की चीज भी है। भारतीय वैदिक ज्योतिष में नौ के नौ ग्रहों में सबसे नैसर्गिक कोई शुभ ग्रह है तो बृहस्पति देव है। शास्त्रों में बृहस्पति देव को संयम, शील, धर्म का कारक माना, विवेक का कारक माना, ज्ञान का कारक माना। सभी ज्योतिष ग्रंथों में बृहस्पति देव को साधुवर्ती, आध्यात्मिकता, दिव्यता, ब्रह्म विद्या से संबंध माना है। आकाश तत्व से संबंध है इनका। बृहस्पति देव का विशेष गुण है विशालता, विकास, कर्म, धर्म, दर्शन, ज्ञान, समृद्धि, इसके कारक बृहस्पति देव है। यदि जातक की जन्मकुंडली में बृहस्पति देव अनुकूल है तो सात्विक गुणों का विकास होगा, समाज में मान, प्रतिष्ठा, उच्च पदों की प्राप्ति होगी। मानव जीवन पर देवगुरु बृहस्पति का अपना एक प्रभाव है। जीवन के सुख, स्वास्थ्य, समृद्धि, सकारात्मकता बिना देवगुरु बृहस्पति की कृपा से संभव नहीं है। साथ यदि हमारी जन्मकुंडली में बृहस्पति देव बहुत शुभ अवस्था में विराजमान है, हमारी जीवन की गाड़ी सुगमतापूर्वक अपने अपनों के साथ आगे बढ़ती जाएगी। एक राशि में मैंने बताया नहीं कि लगभग 12 और 13 महीना रहते। किसी भी जातक के जीवन में होने वाले शुभ कार्यों के लिए बृहस्पति को काफी अनुकूल माना गया है। बृहस्पति अनुकूल नहीं तो शुभ कार्य नहीं बनेंगे। दो राशियां हैं, धनु और मीन। और धनु राशि इनकी मूल त्रिकोण राशि है और धनु राशि अग्नि तत्व राशि है और मीन राशि जल तत्व राशि है। बृहस्पति देव जल तत्व की राशि कर्क में ऊंच के होते हैं, जब शनिदेव की राशि मकर में बृहस्पति देव नीच अवस्था में संचरण करे। लाल किताब को मैंने पढ़ा है, बृहस्पति देव को ब्रह्मांड और मानव के अंदर और बाहर जो हवा है उसका कारक यानी जीवन का कारण बृहस्पति को माना है। बृहस्पति अज्ञान से हटाकर मानव को जीवन की पूर्णता की ओर जाने के लिए प्रेरित करता है। यदि जातक की जन्मकुंडली में पहले भाव में बृहस्पति है तो वैभव देगा, वैभव देगा, और वहां अशुभ विराजमान है तो धन भले कम दे दे परंतु चमत्कारी गुण अवश्य देगा। बृहस्पति पर पुरुष ग्रहों की दृष्टि हो तो और उसका फल शुभ हो जाता है। अकेला बृहस्पति कभी भी अशुभ फल नहीं देता है। दूसरा भाव, पांचवा भाव, सातवां भाव, नौवां भाव और ग्यारहवां भाव में बृहस्पति बड़ा शुभ होता है। कालपुरुष की कुंडली में बृहस्पति देव बारहवें भाव के कारक भी है। सूर्यदेव, चंद्रदेव, मंगलदेव बृहस्पति देव के मित्र है, किंतु शुक्रदेव और बुधदेव शत्रु भी है। राहु, केतु, शनिदेव से इनकी अच्छी मित्रता है। कालपुरुष की कुंडली के अंदर बृहस्पति देव नौवें और बारहवें भाव में स्वगृही होते हैं। चौथे घर में ऊंच के होते हैं, दसवें घर में नीच के होते हैं। बृहस्पति देव विवेक, ज्ञान, आध्यात्मिक शिक्षा के कारक है, एजुकेशन के कारक भी है। यदि जातक की जन्मकुंडली में बृहस्पति अनुकूल नहीं तो सांस संबंधी तकलीफ हो सकती है। बृहस्पति देव छठे भाव में तो पिता को सांस की तकलीफ, दमा की शिकायत हो सकती है। 2024 13 साल के बाद 1 मई 2024 को बृहस्पति देव वृषभ राशि में संचरण करेंगे। कैसा रहेगा? क्या व्यापार शुरू होगा? क्या प्रमोशन मिलेगा? क्या राजनीतिक वर्चस्व और राजनीतिक सफलता मिलेगी? क्या सामाजिक सेवाओं का अवसर मिलेगा? क्या घर में बरकत होगी? परिवार के सभी सदस्य एक साथ बैठेंगे? क्या शादी विवाह के मसले हल होंगे? क्या घर में पैसा आएगा? क्या संतान को सफलता मिलेगी? क्योंकि ये सारी बातें देवाधिदेव बृहस्पति देव के क्षेत्र में आती है। अब हमको झांकना होगा अपने भीतर के हम कहां खड़े, क्या है हमारा लक्ष्य। क्या देवगुरु बृहस्पति लक्ष्य प्राप्ति में सहायक सिद्ध होंगे या फिर आएगी बाधा? मित्रों साथियों, अब राशिफल पे आ रहा हूं, लेकिन फिर याद रखिएगा राशिफल आपकी नाम राशि, आपकी चंद्र राशि पर आधारित। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए भी है। ये राशिफल मित्रों साथियों, देवगुरु बृहस्पति का ये जनरल प्रोडक्शन है, राशि अनुसार भी है, नाम अनुसार भी और लगन के आधार पर भी, लेकिन ये जनरल प्रोडक्शन है। आप चाहते हैं कि आपके देवगुरु, आपकी जन्म देवगुरु बृहस्पति कहां विराजमान है, तो नीचे नंबर है, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से बात कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा 12 के 12 राशियों का कि बृहस्पति देव का वृषभ राशि में संचरण का क्या प्रभाव रहेगा। मुंडन को लेकर कुछ संकेत है, उसका वीडियो मैं अलग बनाऊंगा। मैदनी ज्योतिष, अभी मैं आप लोगों की चर्चा करूं मानव जीवन पर ग्रहों का क्या प्रभाव, उस हिसाब से राशिफल लिखाऊं, लेकिन मुंडन के हिसाब से आऊंगा कि मुंडन के हिसाब से क्या प्रभाव रहेगा चराचर जगत पे। ये वीडियो मेरा बहुत जल्दी आपके Gurumantra With Daati Maharaj पर आने वाला है, इसको आप सब में डाल दें। अब मैं चर्चा करूंगा, अब मैं जानकारी दूंगा राशि चक्र की पांचवी राशि यानी singh rashi. राशि अधिपति देव सूर्यदेव है। 1 मई 2024 में जो बृहस्पति देव का वृषभ राशि में प्रवेश है, singh rashi वालों के लिए कैसा रहेगा? singh rashi वालों के लिए बृहस्पति देव पंचम और अष्टम भाव के स्वामी होकर दसम भाव वृषभ राशि में विराजमान। दसम भाव में विराजमान बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि धन भाव पे है, दूसरे भाव पर है। सप्तम दृष्टि चतुर्थ भाव पे है और नवम दृष्टि छठे भाव पर है। बृहस्पति देव धन भाव, सुख भाव और छठे भाव को प्रभावित कर रहे हैं। बृहस्पति जहां देखते हैं ना, वहां अमृत बरसता है। कर्म स्थान में विराजमान होकर धन भाव को देखना, ये इस बात का संकेत आर्थिक पक्ष में सुधरता आएगी। परिवार में कोई न कोई खुशियों का माहौल रहेगा, सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा और प्रशासनिक क्षमता में वृद्धि होगी और कैरियर, कामकाज, कारोबार को लेकर उत्तम अवसर का संकेत है, क्योंकि बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि बड़ी शुभ मानी और नवम दृष्टि छठे भाव पर है। पंचम और नवम दृष्टि स्पेशल विशेष दृष्टि है बृहस्पति देव के पास। नवम दृष्टि छठे भाव पे और छठा भाव रोग का है, ऋण का है, नौकरी का है, कानूनी मामलों का है। तो जो नौकरी में लोग हैं उनके लिए बहुत अद्भुत समय है। नौकरी संबंधी परेशानी से छुटकारा मिलेगा, जॉब संबंधी नए मसले हाथ लगेंगे, अच्छी अच्छी कंपनियों में रिश्ता बनेगा और जॉब के ऑफर भी मिलेंगे। व्यर्थ की परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, कर्ज से मुक्ति मिलेगी और कोई कोर्ट कचहरी का मसला है तो उसमें राहत महसूस होगी। वैदिक ज्योतिष के नक्षत्र गणनाओं के आधार पर singh rashi वालों के लिए बृहस्पति देव का यह राशि परिवर्तन कर्म भाव में बहुत मजबूत करेगा, बहुत कर्म भाव मजबूत करेगा। कार्य क्षमता, कार्य कुशलता में वृद्धि होगी। ये राशि परिवर्तन आपके लिए नए मापदंड, नई जिम्मेदारियां तय करेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से ये राशि परिवर्तन आपके लिए सुधरता लाएगा। रोजगार के नए साधन उपलब्ध होंगे, सरकारी कार्यों में सफलता मिलेगी, कैरियर संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी। सरकारी और गैर सरकारी नौकरी में आप है तो आपको मनोनुकूल प्रमोशन, स्थानांतरण और आर्थिक सुदृढ़ता का अच्छा संकेत। आपका काम है, छोटा मोटा काम करते हैं या आप कारोबार करते हैं, आपका अपना व्यवसाय है, मार्केट में आपकी साख बढ़ेगी, मार्केट आपकी पकड़ में होगा और कारोबार में सफलता मिलेगी और लाभ के उत्तम अवसर मिलेंगे। लाभ मार्ग प्रशस्त और साथ में मान सम्मान भी है। सप्तम दृष्टि, चतुर्थ भाव, सुख भाव, माता का भाव, जनता का भाव, भूमि भवन वाहन का भाव, ये व्यक्तिगत आपके प्लेजर का भाव भी है। आपका निजी सुख यही है, आपकी प्रॉपर्टी यही है। तो परिवार का पूर्ण साथ मिलेगा, परिवार में सुख शांति रहेगी। आप राजनीति में हैं तो आपको यश और कीर्ति में बढ़ोतरी होगी।
यह समय चल और अचल संपत्ति के प्राप्ति का प्रबल योग है। आप प्रॉपर्टी सेल परचेज के काम करते हैं, प्रॉपर्टी सेल परचेज का व्यवसाय है, उत्तम अवसर है लाभ का। आप इस समय अपने लिए भूमि खरीद सकते हैं, मकान खरीद सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं, कोई प्लॉट कर सकते हैं, और जिस तरह के घर है योगा योग है, कोई पुराना मकान है तो उसमें रेनोवेशन भी कर सकते हैं। सफलता का दौर है ये, लाभ का समय है इस समय आपके लिए। लेकिन एक बात यहां कहना चाहूंगा, क्योंकि इस समय सफलता है तो अहंकार हावी नहीं होना चाहिए। किसी का भी अनैतिक तरीके से फायदा उठाने का प्रयास ना करना, इस बात का ध्यान रखना। ये सप्तम, अब नवम दशि मैंने आपको बताया ना कि नवम दशि छठे भाव पर है और देवगुरु बृहस्पति देव की नवम दृष्टि बड़ी उत्तम और बहुत ही पवित्र मानी गई। जो अनावश्यक विघ्न है, बाधाएं हैं, उठापटक है, परेशानियां हैं, कष्ट है, अनावश्यक विघ्न, बाधा, परेशानी और कष्ट से छुटकारा मिला और शत्रु शांत और शत्रु संबंधी परेशान से मुक्ति और शत्रु चाहकर भी आपका नुकसान नहीं कर सकता। राजनीतिक और सामाजिक अनुकूल परिस्थितियां आपके लिए लाभदायक साबित होगी। सरकारी नौकरी में उत्तम अवसर, सरकार से लाभ और अधिकारी वर्ग आपके पक्ष में खड़े रहेंगे। अधिकारियों के सहयोग के कारण आपकी पदोन्नति हो सकती, आय के नए साधन उपलब्ध हो सकते हैं, नई नई संभावनाओं का संकेत नजर आ रहा है। कठिन मेहनत, कड़ी मेहनत, परिश्रम, संघर्ष के अच्छे फल मिलेंगे आपको। समाज में वर्चस्व बढ़ेगा, सामाजिक सरोकार व्यवसाय में सहयोगी साबित होगा और नंदियाल और ददियाल पक्ष दोनों की ओर से लाभकारी साबित। ये समय आपके लिए उत्तम है। कारोबार के, के लिए किसी भी प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए आर्थिक सहयोग की प्राप्ति बड़ी सहजता से होगी। लोन भी आपको मिल सकता है, नए कारोबारी संबंध है, रुका हुआ धन मिल सकता है, सरकारी मामले में जो परेशानियां उससे शांति मिल सकती है आपको, क्योंकि बृहस्पति देव की सप्तम दशि सुख भाव पर है, यानी चौथा भाव, और चौथा भाव आपका निजी सुख है, तो आपके अपने आसपास के लोग आपके साथ खड़े रहेंगे। चल अचल संपत्ति की प्राप्ति, भूमि, भवन, वाहन का सुख, पारिवारिक मसले हल होंगे, पारिवारिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी। देवगुरु बृहस्पति का सप्तम दशि चौथे भाव को देखना इस बात का सामंजस्य और समन्वय और सौहार्दपूर्ण वातावरण में परिवार के साथ रहने का मिलेगा और परिवार का पूर्ण सहयोग मिलेगा। पारिवारिक जीवन, वैवाहिक जीवन अनुकूल रहेगा, जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा, घर में कोई शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। आप युवा हैं, आप नौकरी करते हैं या अपना काम करते हैं, आप खेल के मैदान में हैं, आप रिसर्च कर रहे हैं या उच्च शिक्षा में अध्ययनरत है, व्यवसाय, नौकरी और हायर एजुकेशन के हिसाब से युवाओं के लिए यह समय सोने में सुहागा है। कम मेहनत अधिक लाभ है। युवाओं को अपने परिवार का सहयोग मिलेगा, आर्थिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, मनोबल मजबूत होगा और निजी संबंध, शादी विवाह में परिवर्तन होने का संकेत भी नजर आ रहा है।
और आप विद्यार्थी है तो प्रभु आपको थाली में परोसकर मौका दे रहे हैं, इसका लाभ उठाना, थोड़ी सी मेहनत करना, थोड़ा सा परिश्रम करना, लेकिन इस समय एजुकेशन को लेकर उत्तम अवसर नजर आ रहे हैं। पढ़ाई में रुचि बढ़ेगी, पढ़ाई में मन लगेगा, परीक्षा परिणाम अच्छे होंगे, उच्च शिक्षा में अध्ययनरत विद्यार्थियों को शिक्षा में पढ़ाई का अच्छा सहयोग मिलेगा। बस एक बात का ध्यान रखें, स्कूल या कॉलेज या जहां भी आप पढ़ रहे हैं, बहुत ज्यादा जरूरी नहीं हो तो बदलाव नहीं करें स्कूल कॉलेज में, ध्यान रखें। बृहस्पति देव दसम भाव में विराजमान होकर दूसरे भाव, चौथा भाव और छठे भाव को प्रभावित करे। तो जो मेरी गणना है, मैं जिस हिसाब से गुरु महाराज जी की दया से देखता हूं, हेल्थ को लेकर थोड़ा आपको सावधान रहना पड़ेगा। पेट संबंधी परेशानी का संकेत मुझे नजर आ रहा, एसिडिटी है, आंतों में कोई प्रॉब्लम है, खान पान में थोड़ी सी स्वच्छता चाहिए, शुद्धता चाहिए, परिशुद्धता चाहिए, चिकित्सा में लापरवाही नहीं करे, ऐसा संकेत मुझे नजर आ रहा है। क्योंकि बृहस्पति देव तेरह साल के बाद वृषभ राशि में आए और आपके दसम भाव से संचरण कर रहे हैं और 9 अक्टूबर 2024 से 4 फरवरी 2025 तक बृहस्पति देव वृषभ राशि दसम भाव में वक्री होंगे। तो जिस ऑफिस में आप काम कर रहे हैं या जहां आप कर रहे हैं काम कर रहे हैं, अपने आसपास के कर्मचारियों पर थोड़ा सा ध्यान दें। माता के स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें, जल्दबाजी में कोई कार्य नहीं करे, प्रत्येक कार्य में धैर्य और संयम का परिचय दे, एक के बाद एक कदम उठाए, अन्यथा लाभ के बजाय हानि हो सकती। जल्दबाजी से बचना बहुत जरूरी है और स्वयं की संतुष्टि को देखना बहुत जरूरी है। इच्छाओं का खप्पर कभी किसी का नहीं भरा साथियों, तो जो है, जो प्राप्त है वही पर्याप्त है, इस नीति को अपनाना पड़ेगा। अब आप कहेंगे कि ये तेरह साल के बाद वृषभ राशि में और लगभग लगभग बारह महीना यहाँ रहेंगे, एक साल यहाँ रहेंगे, एक साल कुछ दिन, हो सकता तेरह महीना पूरे। तो क्या उपाय करें? चींटियों को भोजन देना बड़ा उत्तम उपाय है आपके लिए। गुरुवार के दिन पका हुआ पपीता गाय को छील कर खिलाना बड़ा लाभकारी रहेगा। और गुरुवार के दिन गुड़ और केला गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में देंगे तो आपके कष्ट मिटेंगे। पक्षियों को हर रोज दाना डालना बड़ा उत्तम रहेगा। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम स गुरुवे नमः, बृहस्पति देव के बीज मंत्र का जाप करें। और ओम प्राम प्रीम प्राम स शनिश्चराय नमः, शनिदेव के बीज मंत्र का जाप करना भी बड़ा उत्तम रहेगा। प्रत्येक महीने के त्रयोदशी के दिन भगवान शिव का रुद्राभिषेक करने से कष्ट परेशानी दुखों से छुटकारा मिलेगा। बारहमुखी रुद्राक्ष धारण करिएगा, अच्छा रहेगा आपके लिए, कामकाज कारोबार के हिसाब से न मनाए। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ये था ग्रह नक्षत्रों की गणनाओं के आधार पर बृहस्पति देव का वृषभ राशि में प्रवेश और singh rashi पर प्रभाव। ये मेरी निजी गणना है, इसलिए ना भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क शक न उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई, दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daati Maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।